ओम नमः शिवाय। शिव पूजन। सर्वप्रथम हाथ में बिल्वपत्र और अक्षत लेकर भगवान शिव का ध्यान करें। अब नीचे यहाँ बताया गया है कि प्रतिष्ठित शिव मूर्ति, ज्योतिर्लिंग, स्वयंभूलिंग तथा नर्मदेश्वर लिंग में आवाहन और विसर्जन नहीं होता है, उनमें ध्यान करके ही पूजा की जाती है। तो चलिए ध्यान करते हैं। ध्यान का मंत्र सीखेंगे। सबसे पहले इस तरह से ध्यान का मंत्र यहाँ सामने लिखा हुआ है, इसे किस तरह से पढ़ेंगे चलिए शुरू करते हैं। ध्याये, क्या है? ध्याये। उसके बाद आगे डबल ना है तो हमने ध्यायेन बोलना है। जो एक ना है वो हम पहले बोलेंगे ध्यायेन, फिर नित्यम, ध्यायेन नित्यम। फिर उसके बाद महेशम, क्या है? महेशम। आगे रजत, रजत गिरिनिभम, रजत गिरिनिभम, चारु, चारु चंद्रावतम सम, चारु चंद्रावतम सम। जिस तरह से मैं बुलवा रहा हूँ आप उसी तरह से बोलेंगे, ठीक है। इसको इकट्ठा नहीं बोलना, इकट्ठा बोलेंगे तो फिर थोड़ा मुश्किल लगता है। फिर आगे दूसरी लाइन, रत्ना, क्या है ये? रत्ना। रत्न नाम होता है, रत्न से ही रत्ना। कल्पोज, अब आगे देखो डबल जा है, एक जा हम पहले बोलेंगे कल्पोज, फिर आगे वाला बाद में बोलेंगे ज्वलांगम, ज्वल, ज्वल, ज्वलांगम है ना, ज्वलांगम। फिर उसके बाद परशु, परशु। अब हिंदी में तो उसको हम परशु बोल देंगे, परशु नहीं है, आपने इस तरह से बोलना परशु। मृग, क्या है? मृग वरा, परशु मृग वरा। भीति, भीति, भयभीत ये शब्द रहता है, वैसे ही यह है भीति। भीति हस्तम, हस्त कहते हैं हाथ को, तो यहाँ लिखा है हस्तम, हस्तम प्रसन्नम, प्रसन्नम। अब आगे पद्मा, क्या है? पद्मा। पद्मासन होता है, जैसे योग अगर आप करते हैं तो पद्मासन होता है, वैसे ही यहाँ पर है पद्मासीनम, पद्मासीनम। फिर उसके बाद समन्तात, समन्तात, समन्तात। आगे स्तुत, स्तुत ममर, स्तुत ममर गणैर, गणैर, स्तुत ममर गणैर। व्याघ्र, व्याघ्र, व्याघ्र शेर को कहते हैं, यहाँ पर भी व्याघ्र ही लिखा है। व्याघ्र कृत्रिम, कृत्रिम वसानम, वसानम। फिर उसके बाद विश्वाद्यम, विश्वाद्यम।
विश्ववंद्यम, विश्वाद्यम, विश्ववंद्यम, निखिल, निखिल। अब हिंदी में तो इस तरह से बोल लेंगे हम निखिल, यहाँ निखिल नहीं है, यहाँ है निखिल, ल, निखिल, भयहरम, भयहरम, और पंचवक्त्रम, पंचवक्त्रम, पंच पांच को कहते हैं पंच, फिर वक्त्रम, फिर त्रिनेत्रम, पंचवक्त्रम त्रिनेत्रम, त्रिनेत्रम। अब आप इसको बोलेंगे किस तरह से, ध्यान को इस तरह से ट्यून में बोलते हैं, यानी कि एकदम रस में बोलते हैं, एकदम आनंद से बोलते हैं। ऐसा ध्यान करते हुए अपने नेत्रों के बीच में कि भगवान शिव जो हैं कैलाश पर्वत पर बैठे हुए हैं, एकदम वैसा ध्यान करके उसमें डूब जाना होता है और सुंदर आवाज़ में, एक संगीतमय आवाज़ में इसको बोलना होता है, जैसे गीत बोलते हैं वैसे उसी तरह से। तो चलिए शुरू करते हैं, हम कैसे बोलेंगे इसको। ध्याये नित्यं महेशं रजतगिरिनिभं चारुचन्द्रावतंसम् अरत्नाकल्पोज्ज्वलाङ्गं परशुमिगभरा भीतिहस्तं प्रसन्नं पद्मासीनं समन्तात् स्तुतममरगणैर्व्याघ्रकृत्तिं वसानं विश्वाद्यं विश्ववन्द्यं निखिलभयहरं पंचवक्त्रं त्रिनेत्रम। आप इससे भी सुंदर बोलेंगे, मुझे यकीन है। आप अपनी सुंदर आवाज़ में इसको बोलें, यही ध्यान है। फिर उसके बाद एक मंत्र लिखा है नीचे, ओम नमस्ते रुद्रमन्यव उतोता इखवे नमः बाहुभ्यामुतते नमः। इस मंत्र को इस तरह से बोलना, ओम नमस्ते रुद्रमन्यव उतोता इखवे नमः बाहुभ्यामुतते नमः। इस वीडियो से देखने से पहले मेरी एक वीडियो है रुद्र सूक्तम, इसको बहुत सारे लोगों ने देखा है, उस वीडियो को आप देख लें। उस वीडियो को देखने के बाद आप इन सब मंत्रों को और भी अच्छे से समझ लेंगे, क्योंकि ये रुद्र सूक्त के मंत्र हैं और रुद्र सूक्त अगर आपको आता है तो आप पूरी शिव पूजा आराम से करा पाएंगे। तो सबसे पहले आपको रुद्र सूक्त जो है वो भी अच्छे से आना चाहिए। तो फिर इस तरह से बोलेंगे, ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदा शिवाय नमः ध्यानार्थे बिल्वपत्रम समर्पयामि। ध्यान करते हुए भगवान शिव पर एक बिल्वपत्र चढ़ा देना है, ठीक है। और कैसे बोला, ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदा शिवाय नमः ध्यानार्थे बिल्वपत्रम समर्पयामि। उसके बाद अब देखो हमने ये ध्यान किया उनका। ध्यान करने के बाद हम सबसे पहले उनको आसन देंगे। ऐसा मान लेते हैं कि ध्यान करने के बाद भगवान आ गए और आने पर क्या करना है, सबसे पहले उनको आसन देना। आसन मतलब बैठने के लिए एक, एक चीज़ देनी है जिसके ऊपर आप बैठ जाओ भाई। तो बैठने के लिए मंत्र जो है वो हर जगह ज़रूरी है। मंत्र बोलेंगे तो उस तरह से देवी देवता आपकी बात को सुनते हुए वैसा ही भक्त के अनुसार चलेंगे, ठीक है। तो चलिए आसन के लिए कौन सा मंत्र है? ओम या ते रुद्र शिवा। ये बोलना आ रहा है ना आपको? मुझे यकीन है ये इजी वर्ड्स हैं, इजी शब्द हैं, आपको बोलना आ रहे होंगे। और अच्छे से सीखने के लिए आप रुद्र सूक्त देख लें। तनु रगोरा पाप काशिनी, पाप काशिनी तया नस तन वा, तया नस तन वा शंत मया गिरि शंता भिचाकशीहि। अब इस पूरे मंत्र को इस तरह से बोलेंगे। ओम या ते रुद्रा शिवा तनुरगोरा पापकाशिनी तया नस्तन्वा शन्तमया गिरिशन्ता भिचाकशीः। ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदाशिवाय नमः। आसनार्थे बिल्वपत्राणि समर्पयामि। आसन के लिए बिल्वपत्र चढ़ाएं। देखो अब यहाँ लिखा है ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदाशिवाय नमः। अब यहाँ जिस किसी के घर में नर्मदा से लाया हुआ शिवलिंग है उसको नर्मदेश्वर कहते हैं। अब हर एक शिवलिंग का अपना अपना नाम रखा होता है किसी ने, ठीक है। कईयों के पास चांदी का शिवलिंग होता है उसको बोलते हैं रजतेश्वर। रजतेश्वर मतलब रजत कहते हैं चांदी को, और चांदी में बना हुआ जो शिवलिंग है उसको रजतेश्वर कहते हैं। और किसी के यहाँ सोने का होता है तो उसको कनकेश्वर कहेंगे, कनक सोने को कहते हैं, कनकेश्वराय नमः। अब अलग-अलग शिवलिंग का अलग-अलग नाम होता है। आपके शिवलिंग का क्या नाम है उसी के अनुसार आप नाम देते हुए आसन या बिल्वपत्र जो है वो चढ़ाएंगे। उसके बाद है पाद्य। पाद्य कहते हैं पाँव को, ठीक है। पाद कहते हैं पाँव को, और जो पाँव में चढ़ाया जाता है उसे कहते हैं पाद्य। तो पाद्य के लिए ये मंत्र है ओम यामी खुंग। ये भी रुद्र सूक्त का मंत्र है। आप रुद्र सूक्त पढ़ लें, मेरे द्वारा बनाई हुई एक रुद्र सूक्त की वीडियो है, उसमें आप पूरा रुद्र सूक्त बहुत आसानी से सीखेंगे। ओम यामी खुंग गिरी शंत हस्ते बिभर अब रा दिया हुआ है, उसके बाद में बिभर ख्यस्तवे, ख्यस्तवे अब बोलेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। बिभर ख्यस्तवे शिवांगी, शिवांगी, शिवांगी नाम भी होता है वैसे, शिवांगी रित्रतांग, रित्रतांग कुरु, कुरु मा हिग्गु, मा हिग्गु सीहि, सीहि पुरुखं, पुरुखं जगत, जगत। ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदा शिवाय नमः। पादयोः पाद्यम समर्पयामि। ठीक है, इस मंत्र को इस तरह से बोलेंगे। ओम यामि खुं गिरिशंता हस्ते भीवर्ख्यस्तावे शिवांगीर्तरातां कुरु माहिग्गु सीहि पुरुखं जगत। फिर ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदा शिवाय नमः पादयोः पाद्यम समर्पयामि। तो ये था हमारा पाद्य का मंत्र। तो श्रोताओं, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो। हम बहुत आसानी से आपको पढ़ाने की कोशिश करेंगे और हमारा यही लक्ष्य रहेगा कि आप सभी प्रकार की पूजाएं जो हैं वो करना सीखें। अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप नीचे रिप्लाई में जा कर के पूछ सकते हैं। मैं आपको ये बात कहना नहीं चाहता था, लेकिन सब वीडियोस में देखता हूँ कि सभी जो है वो सब्सक्राइब करने के लिए कहते हैं, तो इसलिए मैं भी आपको ये बात कह रहा हूँ। तो आगे है अर्घ्य। अर्घ्य, अर्घ्य होता है किसी को कोई चीज़ देना, ठीक है। तो यही है अर्घ्य। इस अर्घ्य का मंत्र जो है उसको हम पढ़ेंगे। ओम शिवेन वचसा त्वा गिरि साच्छा साच्छा वदामसि वदामसि यथा नः यथा नः सर्व सर्व मिज्ज मिज्ज। अब यहाँ डबल जा है, ठीक है, अगर एक होता तो मिज बोलते हैं, यहाँ मिज्जा बोल रहे हैं। मिज्जा ग द ग द यक्ष मग्गु यक्ष मग्गु। या जो आगे जो तारा सा दिखाई दे रहा है इसको गु बोलते हैं, जो कि मैंने आपको रुद्र सूक्त वाली वीडियो में अच्छे से समझाया हुआ है। यक्ष्मग्गु सुमना आसता सुमना आसता। अब इस मंत्र को इस तरह से बोलेंगे। ओम शिवेन वचसा त्वा गिरिछाच्छा वदामसि यथा नः सर्वमिज्जगदयक्ष्मग्गु सुमना असत।
ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदाशिवाय नमः। हस्तयोर अर्घ्यम समर्पयामि। मैंने आपको कहा था अर्घ्य कहते हैं किसी को कुछ देना, तो देते कहाँ हैं, हाथ में। तो हाथ में ऐसा भाव रखते हुए अर्घ्य जो है वो भगवान को समर्पित करें। अब है उसके बाद आचमन। आचमन होता है मुख के लिए, मुख मतलब मुंह के लिए आचमन होता है। तो आचमन के लिए अच्छा जो जल है वो प्रदान किया जाता है। उसमें जो प्राचीन पद्धति थी उसके अनुसार बीच में इलायची इत्यादि डाल के जो है वो आचमन दिया जाता था। तो आचमन के लिए जो मंत्र है वो इस तरह से है। ओम अद्य वो चदधिवक्ता, ओम अद्य वो चदधिवक्ता प्रथमो दैव्यो विखक विखक। अब ये शाह जो है इसको खा बोलते हैं, जो कि मैंने आपको रुद्र सूक्त में बताया है अच्छे से। फिर उसके बाद अहिंश्च, अहिंश्च सर्वान, सर्वान जम्भयंत, जम्भयंत सर्वांश्च यातु धान्योदराचीः परासुव। इसको इस तरह से बोलेंगे। ओम अद्य वो चदधिवक्ता प्रथमो दैव्यो भिखख अहिंश्च सर्वान् जम्भयन् सर्वांश्च यातु धान्योदराचीः परासुव। ओम भूर्भुवः स्वः श्री नर्मदेश्वर सांब सदाशिवाय नमः। आचमनीयं जलम समर्पयामि। जल चढ़ा देना है, ठीक है, शिवलिंग पे जल चढ़ाना है, ध्यान करना है मुख का। उसके बाद है स्नान। तो स्नान के लिए इस मंत्र को बोलेंगे। ओम आसौ यस ताम्रो, ताम्र, ताम्र कहते हैं तांबे को, वैसे यहाँ है ताम्रो। ओम आसौ यस ताम्रो अरुण, अब हिंदी में तो अरुण बोल देंगे, लेकिन यहाँ हम वैदिक मंत्र में बोलेंगे अरुण। ऊता, ऊता बभ्रूहु, बभ्रूहु सुमंगलः, सुमंगलः ये चै नग्गु, ये चै नग्गु रुद्रा अभितो दिक्षु श्रिताः, दिक्षु श्रिताः। सहस्रशो, क्या है सहस्रशो। फिर उसके बाद वैखागु, वैखागु हेड़ा, हेड़ा ईमहे, ईमहे। तो इस पूरे मंत्र को इस तरह से बोलेंगे। ओम आसौ यस्ताम्रो आरुण ऊता बभ्रूः सुमंगलाः ये चैनगो रुद्रा अभितो दिक्षुश्रिताः सहस्रशो वैखागु हेड ईमहे। मुझे यकीन है जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनको ज़रूरत है, इसलिए वो इस वीडियो को देख रहे हैं। वो इसको अच्छे से समझ लेंगे और उसके बाद इसी तरह से बोलेंगे जिस तरह से मैं इस वीडियो को, इस मंत्रों को बोल रहा हूँ। तो उसके बाद ये मंत्र बोलने के बाद हम इस तरह से बोलेंगे, ओम भूर्भुवः स्वाहा श्री नर्मदेश्वर सांब सदा शिवाय नमः स्नानीयम जलम समर्पयामि। स्नानान्ते आचमनीयम जलम च समर्पयामि। स्नान कराने के बाद फिर से आचमन के लिए जल साथ में ही चढ़ा देना है। अगर मंत्र बोलना चाहते हैं आचमन के लिए तो फिर से मंत्र बोल सकते हैं, अगर नहीं बोलना चाहते तो इसी तरह से आप बोल सकते हैं स्नानान्ते आचमनीयम जलम च समर्पयामि। तो आज हम यहीं स्नान तक के मंत्र पढ़ेंगे। इसके बाद जो हम पढ़ेंगे वो है पंचामृत स्नान। पंचामृत मतलब पांच प्रकार के अमृत से स्नान करवाया जाता है, उसके लिए पांच मंत्र रहते हैं अलग अलग। पंचामृत स्नान के मंत्र सीखेंगे आगे। पंचामृत के बाद की जो पूजा है उसके मंत्र हम आगे वाली वीडियो में सीखेंगे। तो इसी तरह से आप वीडियो देखते रहें, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, खुद भी पढ़ें, दूसरों को भी पढ़ाएं। हमनी हमारी जो संस्कृति है इसको सभी तक पहुंचाने की कोशिश करें। इस लॉकडाउन में सब लोग जो हैं शिव पूजा भी सीखें, अपने घर में रह कर के शिव पूजा भी करें। तो हमारी वीडियो आज तक यहीं तक है और अब हमें इजाज़त दीजिए। ओम नमः शिवाय, जय श्री राम।